Last month study plan for December 2024 exams. तो अब December 2024 exams को लास्ट 30 days बाकी है अप्रॉक्सीमेटली, और जैसे जैसे एग्जाम्स नज़दीक आ रहा है आपके माइंड में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो रहा है, क्वेश्चन आ रहे हैं कि लास्ट 30 days है तो कैसे हम इसको बेस्ट वे में यूज़ कर सकते हैं, कौन सी चीज़ें अवॉइड करनी है, कौन सी चीज़ें फॉलो करनी है ताकि हम इंश्योर कर पाए कि हमारा एग्जाम इसी बार क्लियर हो जाए। और जिस दिन से ये वीडियो अपलोड हो रहा है तब से अप्रॉक्सीमेटली लास्ट 30 days बाकी है आपके एग्जाम को, और यही 30 days डिसाइड करेंगे कि आपका एग्जाम क्लियर होगा कि नहीं। कि इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपके पास एक प्रॉपर Study Plan है जिसको आप फॉलो कर सको, जो फॉलो करके आप मेक श्योर कर सको कि हर एक दिन आप बेस्ट वे में यूज़ कर रहे हो और जब एग्जाम्स आई तब आप वेल प्रिपेयर्ड हो एग्जाम्स को फेस करने के लिए। और लास्ट के 30 days सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि आप सोच के देखो अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो 5 6 7 8 महीने से, बट अगर लास्ट के 30 days सही से यूज़ नहीं कर सकते हो, अगर आप ये लास्ट 30 days सही से यूज़ नहीं करते हो तो जो आपका इतना सारा प्रिपरेशन है, इतना हार्डवर्क है, इतना मेहनत है, वो पूरा वेस्ट हो सकता है अगर आप प्रॉपर strategy बना के लास्ट 30 days में प्रिपेयर नहीं करते हो तो। तो आज जो Study Plan और 5 strategy मैं आपके साथ शेयर करूंगा अभी ये वीडियो में, वो आपको फॉलो करना है over the period of next 30 days. और ट्रस्ट मी, अगर आपने इसको अच्छे से फॉलो कर दिया तो आपका पहले का प्रिपरेशन तो है ही है, बट ये 30 days में अगर आपने इसको अच्छे से फॉलो कर दिया तो आपको पास होने से कोई भी नहीं रोक सकता। बस आपको मेक श्योर करना है कंसिस्टेंटली ये फॉलो कर रहे हो over the period of next 30 days. अब टाइम काफी लिमिटेड है, इसीलिए डायरेक्ट आते हैं फर्स्ट पॉइंट पे, जो है keep revising and don't study anything new. अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे जैसे एग्जाम्स नज़दीक आ रहा है आपको नया जो भी आप पढ़ रहे हो वो पढ़ना बंद करना है, जो आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो उसको बार बार रिवाइज करो, क्योंकि पढ़ाई से ज़्यादा डिफिकल्ट होता है उसको याद रखना। और याद कैसे रहेगा, एग्जाम में जब आपको क्वेश्चन दिखेगा आपको उसका आंसर याद आना चाहिए, वो तब याद आएगा जब आपने एडिक्वेट रिविजन किया होगा। इसीलिए कुछ भी नया मत पढ़ो, जो ऑलरेडी पढ़ चुके हो वो रिवाइज करो, क्योंकि आप ऑलरेडी काफ़ी टाइम से पढ़ाई कर रहे हो, 3 4 5 6 7 8 महीने से लोग पढ़ाई कर रहे हैं और अभी आपका माइंड बहुत ज़्यादा टायर्ड हो चुका होगा। आप कुछ नया याद करने की कोशिश करोगे वो एग्जॉस्ट हो जाएगा और हो सकता है जो आपने पढ़ा है वो भी आप भूल जाओ। इसीलिए ज़्यादा प्रेशर मत डालो आपके माइंड पे, सिर्फ रिवाइज करो, कीप ऑन रिवाइजिंग। जितना ज़्यादा नंबर ऑफ रिवीजन होगा उतना आपके लिए बेनिफिशियल होगा। अब मुझे पता है बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिसका थोड़ा ही syllabus बाकी है, अब वो कंफ्यूज हो जाएंगे कि मेरा तो 10 15 20% syllabus बाकी है तो मैं कैसे उसको कंप्लीट करूँ, क्योंकि सब लोग बोल रहे हैं कि कुछ नया मत पढ़ो सिर्फ रिवाइज करो। तो इसके लिए मैंने ये वाला वीडियो एक स्पेशली बनाया जिसमें मैंने बताया अगर आपका 10 20 30 40% syllabus बाकी है तो कैसे आप उसको कंप्लीट कर सकते हो और कैसे एडिक्वेट रिवीजन भी कर सकते हो। तो ये वाला वीडियो देख लेना, उसके लिए मैं नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब आता है सेकंड strategy पे जो काफी इंटरेस्टिंग है, ध्यान से समझना। इसको कहते हैं identify majority of the important chapters. अब आपने सुना होगा कि इंपॉर्टेंट चैप्टर्स तो सुना था, बट ये majority of the important chapters क्या होता है, इसको मैं आपको एक एग्जाम्पल के साथ बताता हूँ ताकि आप इजीली समझ पाओ। अब ये जो प्रोफेशनल एग्जाम होते हैं C A, C S, C M A के, इसमें 1 2 या 3 चैप्टर गेस करना जिसमें से ज़्यादा मार्क्स का आएगा वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है। मतलब एग्जांपल लेते हैं कि अगर पिछले बार पिछले टर्म में कोई चैप्टर में से अगर 20 मार्क का आया था तो जरूरी नहीं है कि इस बार भी उसमें से 20 मार्क का आएगा, क्योंकि आपको पता होगा icsi ऐसे ही ट्रिक्स खेलता है जिससे पिछले बार कोई चैप्टर में से वो 25-30 मार्क का दे देगा, 20 मार्क का देगा, बट अगले बार उसमें से एक क्वेश्चन भी नहीं आएगा। तो अब ऐसे में आइडेंटिफाई करना 1 2 या 3 चैप्टर जो इंपॉर्टेंट है वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है।
बट आप majority of the important chapter identify कर सकते हो। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। अब एग्जाम्पल लेते हैं, कोई भी एक सब्जेक्ट ले लो जिसमें टोटल 20 चैप्टर्स है, उसमें टोटल 20 चैप्टर्स में से 10 चैप्टर ऐसे होंगे जिसमें से आपका 50 टू 60 मार्क्स का पेपर बन जाएगा। हर अटेम्प्ट में आप उठा के देख लेना, वो 10 चैप्टर में से 50 टू 60 मार्क्स का पेपर बनेगा। उसके बाद के जो नेक्स्ट 5 चैप्टर्स है उसमें से 20 टू 30 मार्क्स का पेपर आएगा और उसके बाद के जो लास्ट 5 चैप्टर्स है उसमें से हार्डली 10-15 मार्क का क्वेश्चन आएगा। अब मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि लास्ट 5 जो चैप्टर्स है जो इंपॉर्टेंट नहीं है, जिसमें 10-15 मार्क आएगा वो छोड़ दो, खाली जो टेन चैप्टर्स है जिसमें से 50-60 मार्क्स का आता है वो पढ़ो, ऐसा नहीं है। मेरा कहने का मेन मोटिव यहाँ पे ये है कि आपका जो ज़्यादा फोकस है, क्योंकि अभी आपके पास टाइम लिमिटेड है, तो ज़्यादा फोकस टाइम एनर्जी आपका कहाँ पे इन्वेस्ट होना चाहिए, उसमें जो है majority of the important chapters. और आप इसको कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हो, स्कैनर का यूज़ कर सकते हो, पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर आप गो थ्रू करके आइडेंटिफाई कर सकते हो, icsi का गाइडलाइन आंसर है वो भी रेफर कर सकते हो। ये तीन रिसोर्सेस यूज करके आपको आइडेंटिफाई करना है कौन सा है majority of the important chapters. जो थर्ड पॉइंट है वो है make sure to watch marathon lectures before revision. अब इसमें आप ध्यान से सुनना, आपको रिवाइज तो करना ही है, बट क्योंकि आप अभी जो रिवाइज करोगे वो ऐसी चीज़ें होगी जो आपने काफ़ी पहले पढ़ी होगी, किसी ने जून में पढ़ा होगा, किसी ने जुलाई में पढ़ा होगा, किसी ने अगस्त में पढ़ा होगा। तो ऐसा हो सकता है कि जब आप रिवीजन के लिए बुक ओपन कर रहे हो आपको लगेगा अरे मैंने तो ये पढ़ा था बट अब मुझे याद ही नहीं आ रहा है। तो ऐसा सिचुएशन ना हो, पैनिक क्रिएट ना हो, इसके लिए क्या करना, रिवीजन आपको करना है। कैसे, एक कोई भी सब्जेक्ट ले लेते हैं जैसे कंपनी लॉ है, तो अगर आप कंपनी लॉ का रिवीजन करने के लिए स्टार्ट कर रहे हो तो वो रिवीजन के पहले एक बार उसका पूरा मैराथन लेक्चर देख लेना। और कैसे देखना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। मैराथन लेक्चर में seven to eight hours nine hours का मैराथन लेक्चर होता है, जिसमें बहुत सारे आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे, मल्टीपल प्रोफेसर्स है जो काफ़ी अच्छा पढ़ाते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पे आपको मिल जाता है, किसी का भी आप देख सकते हो जिसका भी टीचिंग स्टाइल आपको पसंद है। उसके मैराथन लेक्चर में आपको चैप्टर बाय चैप्टर देखना है। चैप्टर नंबर 1 का मैराथन देखा, फिर चैप्टर नंबर 1 रिवाइज करना है, सिमिलरली फिर वापस आके चैप्टर 2 का मैराथन देखना है, फिर रिवाइज करना है। इससे आप इंश्योर कर सकते हो कि पैनिक क्रिएट ना हो लास्ट मोमेंट पे, और ऐसा ना हो कि आपको याद नहीं आ रहा है क्या पढ़ा था। मैराथन से आपको पूरा रिफ्रेशमेंट मिल जाएगा, मतलब जो भी आपने पढ़ा था उसका रिवीजन तो हो ही जाएगा, बट जब आप बुक खोल के प्रैक्टिकली रिवाइज करोगे तभी भी आपके लिए आसान हो जाएगा। अब जो फोर्थ पॉइंट है वो है कि आपको अभी से ही स्ट्रेटेजी बना के रखना है कि एग्जाम के एक दिन पहले आप कैसे रिवाइज करोगे। अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जो स्टूडेंट्स है वो 6 7 8 9 महीने मेहनत करते हैं, एग्जाम के 30 डेज पहले भी स्ट्रेटेजी बना के पढ़ते हैं, बट वो एडवांस में प्लान नहीं करते कि एग्जाम के एक दिन कैसे पढ़ेंगे। मतलब जब आपका एग्जाम चलेगा तो अगले दिन आपको छुट्टी नहीं मिलती है। ये cs की एग्जाम है, सीए के एग्जाम में छुट्टी मिलती है पेपर्स के पहले। हमारे केस में बैक टू बैक पेपर्स होते हैं। अब सपोज आप आज एक एग्जाम देके आए हो, कल आपका दूसरा पेपर है, तो आपके पास काफ़ी कम टाइम होगा, मतलब 12 से 15 घंटे हो गए, उसमें आपको सोना भी है, आपको दूसरी चीज़ें भी करनी है, जो आपका डेली रूटीन है वो वो भी आपको करना है, और आपको पढ़ाई भी करना है क्योंकि अगले दिन आपका एग्जाम होगा। तो इसके लिए आपके पास टाइम काफ़ी कम होगा। तो आपको अभी से स्ट्रेटेजी बनाना है कि कैसे वो जो लिमिटेड टाइम पीरियड है पढ़ने के लिए, नेट नेट आपको कुछ 10 से 11 घंटे अप्रॉक्सीमेटली मिलेंगे, वो कैसे दस ग्यारह दस से ग्यारह घंटे में कैसे आपको पूरा syllabus revise करना है, वो आपको स्ट्रेटेजी बनाना है एडवांस में। क्योंकि आप प्रैक्टिकली सोचो, आपने एकदम अच्छे से प्रिपेयर किया है, सारी स्ट्रेटेजी, सारा Study Plan आपने बना के उसको फॉलो किया, बट एग्जाम के एक दिन पहले अगर आपका रिवीजन नहीं होगा तो आपको आंसर याद कैसे आएगा और आपको कॉन्फिडेंस कैसे आएगा जब आपके सामने क्वेश्चन पेपर होगा तब। इसके लिए अगर आपका अभी तक strategy रेडी नहीं है तो मेरा ये वाला वीडियो चेकआउट कर लो। इसमें मैंने मल्टीपल strategy शेयर की है जिससे एग्जाम के एक दिन पहले आप पूरा syllabus, आई रिपीट पूरा syllabus आप कवर कर पाओगे। वीडियो का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अब जो फिफ्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है फॉलो स्ट्रिक्ट study routine. अभी भी मैं बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे देख रहा हूँ जिसका कोई study routine नहीं है, मतलब वो कभी सात घंटे पढ़ते हैं, कभी दस घंटे पढ़ते हैं, कभी दो घंटे पढ़ते हैं। ऐसा नहीं चलेगा क्योंकि अभी लास्ट 30 days है। पहले का जो भी आपने किया वो छोड़ दो, लास्ट 30 days आपको एक प्रॉपर study routine बनाना पड़ेगा। study routine होगा तो आपको पता है कितने बजे उठना है, कितने ब्रेक्स लेने हैं, कितने घंटे पढ़ाई करनी है, कब लंच करना है, कब डिनर करना है। वो शेड्यूल के हिसाब से आप पढ़ाई करोगे तो ज़्यादा प्रोडक्टिवली पढ़ाई भी हो पाएगा। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपके पास एक प्रॉपर study routine है। अभी मैंने कुछ टाइम पहले ये वाला वीडियो अपलोड किया था study routine का, बट इसको अभी कुछ टाइम हो चुका है और तभी एग्जाम इतने नज़दीक नहीं थे, बट अभी आपको ज़्यादा घंटे पढ़ाई करना पड़ेगा। तो अगर आप चाहते हो कि मैं एक कस्टमाइज study routine अपलोड करूँ specially for the last month, तो मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ। बहुत सारे लोगों का रिक्वायरमेंट होगा तो एक डेडिकेटेड वीडियो मैं उसके ऊपर बना दूंगा और पूरा study routine बताऊंगा जो आपको लास्ट 30 days के लिए फॉलो करना है, जो मैंने खुद फॉलो किया था मेरे एग्जाम के टाइम। तो फ्रेंड्स ये पांच strategy आपको फॉलो करना है ओवर द नेक्स्ट 30 days और ट्रस्ट मी आपने हर एक strategy को अच्छे से फॉलो कर दिया तो आपको पास होने से कोई भी नहीं रोक सकता। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना और thank you very much for watching.